जैसे एक हरे भरे पेड़ को दीमक अंदर ही अंदर खोखला कर देती है और बाहर से किसी को पता भी नहीं चलता कि वो कब गिर गया। उसी प्रकार से भारत की युवा पीढ़ी, जो कि पूरे विश्व में सबसे बड़ी शक्ति है, उसको पोर्नोग्राफी रूपी दीमक अंदर ही अंदर खाए जा रही है। हर एक व्यक्ति, हर एक युवा जो कि इसमें फंसा हुआ है, फील कर पा रहा है कि उसकी एनर्जी, उसकी सोचने की शक्ति, उसके कार्य करने की शक्ति सब जो है धीरे धीरे कम हो रही है। तो आज हम चर्चा करेंगे कैसे इस दीमक को हटाया जाए, कैसे पोर्नोग्राफी से बचा जाए। इसके लिए हम चार पॉइंट्स का चर्चा करेंगे जिससे कि हम सफलतापूर्वक पोर्नोग्राफी रूपी दीमक को अपने जीवन से निकाल सकते हैं। सारे पॉइंट बहुत महत्वपूर्ण हैं और अंतिम पॉइंट सबसे महत्वपूर्ण है, तो इसलिए आप ध्यान से देखते रहिए। पहला पॉइंट, उत्साह। किसी भी प्रॉब्लम से अगर हम छूटना चाहते हैं तो पहले हमको उत्साह की आवश्यकता है। ऐसी इच्छा, दृढ़ इच्छा जिससे कि हम उससे बचने के लिए प्रयास करें। Enthusiasm means action with intelligence. उत्साह का मतलब है बुद्धिमत्तापूर्वक प्रयास करना। बहुत ज़ोर से चिल्लाना, नाचना, गाना, इसी को उत्साह नहीं कहा जाता। उत्साह का मतलब है इंटेलिजेंटली उस प्रॉब्लम से छूटने के लिए प्रयास करना। तो पोर्नोग्राफी देखने में लोगों का बड़ा उत्साह है, तो अगर इसको छोड़ना है तो इसको समझना होगा कि इसके क्या-क्या नुकसान हैं और इसको छोड़ने के लिए उत्साहित होना पड़ेगा, क्योंकि ये बहुत जल्दी दूर होने वाली समस्या नहीं है। इसके लिए बहुत अधिक समय की आवश्यकता है, क्योंकि जैसे ग्रेजुअली धीरे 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 व्यक्ति एडिक्ट हो जाता है, उसी प्रकार से धीरे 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 करके उसको डी एडिक्ट भी बनाया जा सकता है। तो इसके लिए उत्साहित तो रहना होगा। दूसरा पॉइंट है डिटर्मिनेशन, दृढ़ निश्चय। बिना दृढ़ निश्चय के हम इस दीमक को अपने जीवन से निकाल नहीं सकते। तो ये दृढ़ निश्चय करना होगा कि मुझे इस प्रॉब्लम से बाहर निकलना है। तो ये कैसे आएगा? जब हम डिटेल स्टडी करेंगे, डिटेल में जानेंगे पोर्नोग्राफी का मेरे जीवन में कितना नुकसान हो रहा है, मेरी शारीरिक शक्ति, मानसिक शक्ति, सोचने की शक्ति, उत्साह जो है ये सारा पोर्नोग्राफी जो है छीन लेती है। विचारों को ऐसी स्थिति में पहुंचा देती है कि हर एक पुरुष या हर एक स्त्री जो है एक ऑब्जेक्ट की तरह दिखता है, जीवन की वैल्यूज़ को नष्ट कर देती है। तो डिटर्मिनेशन आवश्यक है इस चीज़ से निकलने के लिए। तो ये कहाँ से आएगा डिटर्मिनेशन? जब हम इसके बारे में सुनेंगे कि ये कितना नुकसानदायक है। तीसरा है धैर्य। अगर हम इस समस्या से छूटने के लिए प्रयास करते हैं तो कई बार हम कई प्रकार की टेक्निक्स का उपयोग करते हैं, पर कुछ दिनों बाद पता चलता है कि ये भी काम नहीं कर रही है।
कई लोग हैं जो तीन महीने तक अपने आप को कंट्रोल कर पाते हैं, छः महीने तक कंट्रोल कर पाते हैं, एक महीने तक कंट्रोल कर पाते हैं, फिर वापस वो असहायवत इस दिमक के द्वारा खोखले किए जाने के कारण वापस सरेंडर कर देते हैं। कई लोग हार मान लेते हैं, कई लोग सुसाइड तक चले जाते हैं। तो इसलिए धैर्य की आवश्यकता है, उसके लिए कुछ समय चाहिए। तो जितना समय उस प्रॉब्लम से छूटने के लिए आवश्यक है, उतने समय तक हमको धैर्यपूर्वक प्रयास करते रहना पड़ेगा। और चौथा जो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है, वो है ऐसे लोग जो इस इच्छा को एक्साइट कर देते हैं। असत संग, ऐसे लोगों का संग जिसके कारण जो है हमको इच्छा करता है ऐसे कंटेंट देखने का, उसमें जो है मोबाइल एक सबसे बड़ी भूमिका निभाता है। मोबाइल में बार बार कई प्रकार के वीडियो, ऑडियो या कई प्रकार के जो है इस प्रकार के वार्तालाप सुनने को मिल जाते हैं। अच्छे से अच्छे कार्यक्रमों में, अच्छे से अच्छी फिल्मों में इस प्रकार के चीज़ें डाल दी जाती हैं, जिससे कि मन उन चीज़ों के बारे में विचार करने के लिए असहायवत प्रयास करता है। तो ऐसे लोगों का संग हमको छोड़ना होगा और संग कैसे छोड़ पाएंगे ये तभी संभव है जब हम इस संग को रिप्लेस करें प्रोडक्टिव संग के साथ। सत्संगात मुक्त दुस्संग, अच्छे संग के द्वारा इस बुरे संग से बचा जा सकता है। भगवान श्री कृष्ण भगवद्गीता में बताते हैं, रसोवर्जम रसोप्यस्य परम दृष्ट्वा निवर्तते। अगर अच्छा आनंद मिलेगा तो बुरा आनंद अपने आप छूट जाएगा। तो हर एक कार्य में संसार में एक प्रकार का सुख डाला गया है। तो ये पोर्नोग्राफी जो है तमोगुणी सुख है, जिसमें ना तो शुरुआत में कोई आनंद है ना अंत में कोई आनंद है, या कभी-कभी रजोगुणी सुख है, शुरुआत में अच्छा लगता है पर बाद में जो है विष के समान लगता है। तो इसलिए ऐसा संग जिसमें जो है हमको वास्तविक आनंद की अनुभूति हो, वास्तविक आनंद मिले, अगर वो हम करेंगे तो फिर धीरे-धीरे जो है इस प्रकार के दूषित संग की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो इसलिए हमको ऐसे लोगों का संग करना है जो वास्तव में इंटेलिजेंट हैं, जो जानते हैं कि हमारे शक्ति का, समय का, बुद्धि का किस प्रकार से उपयोग किया जाए। ऐसे लोगों का संग करने से जो है हम इस आदत से बच सकते हैं। इसलिए सारे शास्त्रों में, वैदिक साहित्य में इसका गुणगान किया गया, साधु संग साधु संग सर्वशास्त्र का लव मात्र साधु संग सर्व सिद्धि है। तो अगर हम अच्छे लोगों का संग करते हैं जो कि इस आदत से बाहर हैं, जो इस आदत से निकल चुके हैं या कम से कम इस आदत से निकलने के लिए प्रयास कर रहे हैं, तो हमको उस आदत से निकलने के लिए उत्साह भी मिलेगा, दृढ़ निश्चय भी होगा और धैर्य भी हम बनाए रख पाएंगे। जब हम देखते हैं कि वो भी प्रयास कर रहे हैं, वो इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर चुके हैं, तो उनको देखकर हमको जो है उत्साह मिलता है। तो ऐसे लोगों का संग जो सिमिलर माइंडेड है, जो इस प्रॉब्लम से निकलने के लिए प्रयास कर रहे हैं, वो हमारी सबसे बड़ी सहायता है इससे निकलने के लिए। तो इसलिए पोर्नोग्राफी से बचने के लिए आप इन चार पॉइंट्स को ध्यान से समझिए, इसको अपने जीवन में अप्लाई कीजिए। और अगर कोई प्रश्न है, कुछ समझ नहीं आ रहा, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। हरे कृष्णा।